पहले एबरिवन देखे डिसकस करते हैं और इस टाइप का इंटिग्रेशन जो एक्जाम के पॉइंट आप भी से इंपोर्टेंट है इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है इसको करने की ट्रिक क्या है इसमें एक्स की जगए टेन ठीटा रखेंगे यहाँ एसको इसके साथ ए ओट लगा देते है यही इसकी ट्रिक है एक्स इक्वल टू टेन ठीटा फूट करेंगे इसमें तो डी एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी ए टेन ठीटा का डेफ्रेंस एजन सेक स्क्वाइर ठीटा और दी ठीटा दी एक्स की प्लेस पे यहाँ पर इसकी जगए लिख देंगे ए सेक स्क्वाइर ठीटा और दी ठ अपॉन अंदर रूट ऑसकुयर प्लेस अब एक्स के प्लेस पे ये 80 ठीटा तो e स्कुयर 10 स्कुयर ठीटा एसे 수कुयर मंगा दी ठीटा ओबर तो e अबार बाहर कॉमन होगा तो e बाहर आएगाмов अंदर रूट के होजे बज़े का 10 square theta इसलिए यह लगाया था कि common मिल जाए अब 1 plus 10 square theta क्या होता है 6 square theta तो इसकी जगे 6 square theta लिख देंगे यह से cancel out 6 square theta due theta over के बल्स एक theta बचेगा एक power cancel हो जाएगी इसकी अब सिर्फ sec theta और d theta इसका integration के अउतर log of mod sec theta plus n theta plus c एक constant लगाया जाता है arbitrary constant integration के बाद अब खाली से एक theta और 10 theta को change करना है किसमें x में तो x की जगे क्या लिखा था a 10 theta 10 theta equal to कितना हो जाएगा x upon a triangle बना लेंगे यहाँ पर theta का perpendicular upon base तो यह हो जाएगा x यह हो जाएगा a पाइथा गोरस से हो जाएगा a square plus x square log of sec theta की value कितनी है sec theta क्या होता है cos theta का उन्टा high potential upon base यानि कि under root a square plus x square upon a plus 10 theta की value तो यह ही से रिखा सकते हैं चाहिए यहाँ से देख लें x upon a plus c log of mod a आजाएगा lcm यह क्या लिखा है under root a square plus x square plus x mod plus c अब यहाँ पर थोड़ा समझने वाला है log की property लग जाएगी log m by n equals to log m minus log n यहाँ base e याँ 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 नेचिरल लग जाएथा हम इसी को ln लिखते हैं sort में इसको ऐसे भी लिखते हैं ln x plus under root x square plus a square log m upon n minus log a plus c अब c minus log a यह भी constant यह यह दो प्लस 3 लिखा है तो इतना तो पांच constant में constant अगर add करें यह constant अगर तो अगर तो अगर था यह constant ln x plus under root x square plus a square इस पूरे को एक constant मानने यह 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 c does x यह बाई अगर यह यह लिखा है यह यह फिर्मूला log of dx over under root x square plus a square अब सिर्फिर एकोई सोरा बना रोट ऐ स्वार बनाद फे वाहिए लिए धोगैंगे इस पाई यह फूला हो रहिए अधि एग रोट है हना नू जसे लिए वाहिए प्रुणर हो रहे हैं एकोई स्वार हो रहे हैं इसका फॉर्मूला क्या होता है अब था एल एन आफ लॉग एक्स प्लिस यही जो गिवन है अंडरूड एक्स स्क्वार माइनस एक्स्क्वार प्लिस सी इसको कैसे पूरूफ करते हैं इसमें एक्स की जगए रक्स लेते हैं क्या एक टेटा फॉर्मूला की अधा स्क्वार थीटा एक्कुल स्टी वन प्लिस एन स्क्वार थीटा यहां पर क्या लिखना पूरेगा क्योंकि माइनस का ए स्क्वार है एक्स की जगए ए स्क्वार थीटा लिख देंगे के स्क्वार बार आ जाएगा स्क्वार थीटा माइनस बन वज़ेगा टेंट थीटा है सिर्फ याद करने के लिए है इतना सा देखने वाली बात क्या है यह एक्स क्या है एक्स का मतलब लीनियर फंक्शन एक्जाम्पल देखते है इसे dx of 1 upon under root x square plus 4 है इसका करना integration तो dx upon under root x square plus इसको लिख देंगे 2 square और यह हो जागा integration log of x का मतलब linear function plus under root यही चीज जो given है और इससे right यहां आ जाएंगे x square plus 4 और plus c दूसरा question कैसे या था इसमें इसे dx upon under root 2x plus 4 का whole square plus 5 इसका करना integration तो यही फॉर्मल लिनियर function है यह तो dx upon under root 2x plus 4 का whole square और इसको लिख देंगे under root 5 का square अभी फॉर्मल लिख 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 लोग of x plus x का मतलब यह लिनियर function 2x plus 4 तो plus under root जो given है वो given तो यही था पहले यह लिखेंगे पर इससे यहां direct आ जाएंगे 2x plus 4 का whole square plus 5 बट सोचने वाली बात है x के साथ यहां अब 2 है तो वो 1 upon 2 बार लिखा जाएगा तो इसको t मानेंगे इत्ता function मनेगा इसका differentiation कि अगर 4 का 0, x का 1 2 आएगा तो 2 लिखा जाएगा इससे पहले वाले question में गया था x था, x का differentiation होता है 1 1 upon 1 यह 1 so नहीं किया जाता है असलिए अकीकत ही है अगर इससे question है dx upon under root x square plus 4x तो plus 9 है तो कैसे करेंगे इसका integration की इसको perfect square बनाना पड़ेगा इस तरह की formula की नहीं पड़ेगी x square plus perfect square कैसे बनाते है x के बुरांग का आधा और फिर square 2, 2 या 4 यानि कि 4 लगाना पड़ेगा तो 4 तो इसमें मिल जाएगा 9 में तो इसको लिए 4 plus 5 तो dx upon under root यह यहां से यहां तक यह x का square यह 2 का square x plus 2 का whole square यह तो अपने offset हो जाएगा इसमें plus 5 5 का मतलब under root 5 का square यह हो जाएगा अपलगाते की फॉर्मॉला log of x x का मतलब यह linear function x plus 2 plus y चीज है यहां से आएगे फिर यहां से यहां जाएगे तो क्या लिखेंगे direct under root x square plus 4x plus 9 ऐसे यह जाते हैं इसमें आएगे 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 upon under root 2x square plus 3x plus 9 2x square plus 3x 2x square plus 3x